डेरिवेटिव, डेरिवेटिव में एज सच न्यू क्वेश्चंस नाम की कुछ चीज़ नहीं है, बस कभी-कभी अगर देखा जाए तो दो क्वेश्चन है, पाँच मिनट में मैं बात खत्म कर दूँगा। मैं सिर्फ और सिर्फ यहाँ हिंट देने आया हूँ, मैं समझाने नहीं आया। एक क्वेश्चन आया था, एम, ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है भाई, एमटीपी अक्टूबर 2023। इस क्वेश्चन में 100% आप एग्जाम में गलती करके आने वाले हो। अगर बोला है ना तो कुछ बात है, क्यों? क्योंकि मैंने टेस्ट में डाला था, सब खेल खत्म। एमटीपी में आया था अक्टूबर 2023। और मैं अगर कहूँ कि इस बार की आरटीपी, इस बार आरटीपी मतलब मैं नवंबर 2024 की बात कर रहा हूँ, उसमें भी यही क्वेश्चन डाला हुआ है, तो आपको बहुत ध्यान से करना पड़ेगा, ठीक है। पढ़े, लिखा है हरी, हालाँकि ये क्वेश्चन आपको ऐसा लगेगा देखा देखा है, लेकिन सच्चाई है बनने वाला नहीं है, क्योंकि ऐसा क्वेश्चन ठीक स्टडी मैट में है। सर पढ़ते हैं ना पढ़ते। लिखा है Hari is holding 100 equity shares of VCC, hold करके रखा है भाई साहब, होल्ड करके रखा, ठीक है, which is being quoted at 210 पर शेयर। क्वेश्चन के ना हेडिंग से ही समझो, स्टार्टिंग से समझ में आ रहा कि होल्ड करके रखा, होल्ड करके रखा तो किस बात का डर? खुशी कब होगी? जब प्राइस बढ़ेगा, कोई दिक्कत की बात, लेकिन डर इस बात का कि जब प्राइस कम, खरीदने वाला नहीं, होल्ड करके रखा, तो डर किस बात का? डर इस बात का कहीं शेयर का प्राइस कम ना हो जाए। तो बोल रहा है कि अभी कितना है प्राइस, बोले है 210। He is interested in hedging, और बोला भी है वो इंटरेस्टेड है हेजिंग करने के लिए, और हेजिंग कहाँ करना है? कम होने के लिए। कम होने के लिए अगर हेज करना है तो कौन सा ऑप्शन? पुट ऑप्शन, ठीक है। Of his holding as he is going to sell them, और उसे बेचना है शेयर साफ साफ, और कब बेचना है? 2 महीने बाद, ठीक है। 2 month call option is available, मेरे काम का नहीं है कॉल ऑप्शन, मेरे काम का है पुट ऑप्शन। और पुट ऑप्शन प्रीमियम कितना है सर? पांच रुपए, पांच रुपए प्रीमियम का देना पड़ेगा। तो स्ट्राइक प्राइस, और स्ट्राइक प्राइस कितना है? 220 रुपए। तो देखा जाए पुट ऑप्शन है, स्ट्राइक प्राइस दिया हुआ है, कितना दिया हुआ है? 220, इससे कम होगा तो एक्सरसाइज, और प्रीमियम कितना देना पड़ा हमें? 5 रुपए, ठीक है। Suggest the position Hari should take in the option. Option में बताइए कौन सा पोजीशन लेंगे सर? पुट ऑप्शन खरीदेंगे, बात खत्म, पुट ऑप्शन बाय करेंगे। ये वाला पॉइंट तो सिंपल था। पॉइंट नंबर 2 में कंफ्यूजन होगा। Calculate his final position after 2 month, his final position after 2 month. अगर प्राइस 2 महीने बाद On the day of exercise the actual market price 200 हो जाएगा, 210 हो जाएगा, 220 हो जाएगा, 230 हो जाएगा, 240 हो जाएगा। मेरे ख्याल से कुछ करने वाली बात थी नहीं। बच्चों को ऐसा हो गया कि यार 200 भी हो सकता है और 210 भी हो सकता है और 220 भी हो सकता है, 230 भी हो सकता है और 240 भी हो सकता है। और 220 से कम में एक्सरसाइज, तो सर यहाँ एक्सरसाइज नहीं हो, नहीं यहाँ एक्सरसाइज हो जाएगा सर, यहाँ एक्सरसाइज हो जाएगा। आंसर क्या जाएगा? यस। अगर एक्सरसाइज हो जाएगा तो ग्रॉस पे ऑफ कितना मिला? 20, है ना। हाँ, और सर प्रीमियम कितना गया? 5, तो नेट पे ऑफ कितना आ गया? 15। टोटल गलत है सर, क्या बात कर रहे हो, जिंदगी ऐसा निकाल दिया हमने बेटे, जिंदगी ऐसी वाली बात नहीं है सर। 20 रुपए ग्रॉस पे ऑफ है, 5 रुपए हमारा प्रीमियम है, तो नेट पे ऑफ 15 आया ना सर? नहीं बेटे नहीं, वो आप ऑप्शन खरीदे हो पर ऑप्शन के साथ आपके पास शेयर भी तो है, और वो शेयर आप 2 महीने के लिए रखे, 2 महीने बाद बेचोगे, और कितने का बेचोगे सर? अगर 200 हुआ तो 200 का बेचोगे, तो प्लस कितना आ जाएगा? 200, तो टोटल मिलाकर आपको 215 मिलेगा। वो आपसे नेट पे ऑफ नहीं पूछ रहा है, वो आपसे पूछ रहा है फाइनल पोजीशन, फाइनल आपको कितना पैसा मिलेगा। हालाँकि आईसीएआई इसको दूसरे तरीके से करता है, वैसे करना वैसे कर दो सर, कैसे करना है? बोले यस, ऑप्शन एक्सरसाइज होगा कि यस, यस और पुट का दूसरा मीनिंग है बेचने का अधिकार, कि सर हम बेच देंगे, अगर कम हुआ तो हम 220 का बेचेंगे, हालाँकि 5 रुपए प्रीमियम का गया तो भी हमको तो 215 मिलेगा मिलेगा, है ना। Time value of money ignore करते। सर अगर 210 हुआ तो भी हम 220 का बेचेंगे, हमें 215 का बिकेगा बिकेगा, नेट हमें 215 तो मिलेगा सर। और सर 220 हुआ तो भी 220 का बिकेगा, तो भी हमको 215 मिलेगा। सर 230 हुआ तो फिर हम 230 का बेचेंगे और 5 रुपए कटने के बाद हमको 225 मिलेगा। अगर आप ऐसे करना चाहते हो तो ऐसा कर लो, या तो नेट पे ऑफ निकालना है, ऐसा नहीं कि नेट पे ऑफ निकालना, पर शेयर भी तो बेचा जाएगा, उसको प्लस करोगे पैसों को तब आएगा। और आईसीएआई ने वही किया। ठीक है सर, ठीक है, तो प्लीज ये आएगा आंसर, और इंटू हंड्रेड करोगे और ये बताओगे कि किसी भाई इस क्वेश्चन को देख के चले जाना, हाथ जोड़ के विनती है। ये क्वेश्चन अगर आपने नहीं देखा है, क्योंकि इस टाइप के कम से कम 3 क्वेश्चन है आईसीएआई में, और इस बार के आरटीपी में भी डला हुआ है, ये क्वेश्चन आने के चांसेस है। ये क्वेश्चन देख के जाना है, कसम खा लो, ये क्वेश्चन हम देख कर जाएँगे। अब किसी भी तरीके से करो, आंसर आपका इतना ही आएगा। और ये लिख देना कि देखो हमने हैच कर दिया, किसी भी हालत में हमारा जो शेयर है वो 215 से कम का नहीं बिकेगा, हमें 215 मिलेगा ही मिलेगा। ठीक है जी, ओके सर।
क्योंकि ये एमटीपी में भी डला था, आरटीपी में भी डला है, इस अटेम्प्ट के एग्जाम में आया नहीं, आने के चांसेस ज़्यादा है। और इस टाइप के क्वेश्चन बहुत सारे, तो इंस्टीट्यूट फेल करवाएगा तो ऐसे ही करवाएगा, आपको फंसाएगा। और मैंने जब टेस्ट लिया तो सब लोग बच्चों ने गलती किया, क्योंकि इस टाइप का क्वेश्चन ऑलरेडी किए हुए हैं। बस वहां शब्द लिखा था नेट पे ऑफ और यहाँ लिखा है फाइनल पोजीशन, और शब्द में भी आपको अंतर समझ में आ रहा हो। ओके, एक तो ये वाला क्वेश्चन आया था, क्वेश्चन नंबर टू होगा हमारे पीडीएफ में, और ये आया था एग्जाम नवंबर 2023, नवंबर 2023 में क्वेश्चन आया था। सर उसमें क्या खास बात थी? खास बात ये थी कि यार सर ये मैक्सिमम प्राइस मिनिमम प्राइस दिया हुआ है, ठीक है, तो ये तो पक्का पक्का बाइनोमियल है। हाँ सर बाइनोमियल दो प्राइस है मतलब बाइनोमियल। अब बोल रहा calculate the three month call option, value of call निकालना, कॉल निकालना मतलब सी जीरो, ठीक है। और बाय यूजिंग बाइनोमियल मेथड, जैसे ही बाइनोमियल आता है ना तो हमको लगता है कि रिस्क न्यूट्रल से बनाना है, पर भाई साहब ने रिस्क न्यूट्रल अलग से दे दिया है, तो आपको बाइनोमियल से भी बनाना और रिस्क न्यूट्रल से भी बनाना। अब कैसे करोगे? बाइनोमियल मतलब कसम खा लो कि जब भी सिर्फ बाइनोमियल बोलेगा तो डेल्टा हेजिंग करना, डेल्टा हेजिंग मैं आपको करवाया हूं, डेल्टा हेजिंग से क्वेश्चन होगा। और रिस्क न्यूट्रल मतलब रिस्क न्यूट्रल, तो बाइनोमियल बोलेगा तो आपको डेल्टा हेजिंग से काम करना, डेल्टा हेजिंग पे बात नहीं करूंगा, ये करवा चुका हूं। और जब तक रिस्क न्यूट्रल बोलेगा हम रिस्क न्यूट्रल से काम करें। सर रिस्क न्यूट्रल से प्रोबेबिलिटी का फॉर्मूला ये है, सर प्रोबेबिलिटी का फॉर्मूला आपने बताया R minus D U minus D, sir इस पे नंबर मिलेगा कि नहीं मिलेगा? पूरे नंबर मिले बच्चों को, है ना, तो बेकार की बात नहीं करोगे। सर ये फॉर्मूला जो डिराइव हुआ वो यहीं से तो हुआ है, ठीक है, और रियल ऑप्शन में तो है ये सारी चीजें। ओके, बाकी डेरिवेटिव में कुछ विशेष बात नहीं है। एक बात और है, रियल ऑप्शन की टोटल मिलाकर तीन क्वेश्चन है, दो बाइनोमियल वाले हैं और एक बीएसएम वाला, वो पक्का करके जाना, स्टडी मैट के क्वेश्चन है, मैंने अमेंडमेंट में डाल रखा है। अच्छा, जिनका जिन्होंने ठीक है, आपको अमेंडमेंट में नहीं, गलती से मैं आपको तो मैंने करवा ही रखा है, डेरिवेटिव में ही मिल जाएगा आपको। डेरिवेटिव के लास्ट वाले क्लासेस में आपको रियल ऑप्शन के क्वेश्चन मिले, तो वो डेरिवेटिव में रियल ऑप्शन के क्वेश्चन डाल के रखना। बाकी कुछ बच्चों को अमेंडमेंट में डाल दिया था, पर आपको रियल ऑप्शन के तीन क्वेश्चन डेरिवेटिव के लास्ट क्लासेस में आपको मिलेंगे। ओके, डेरिवेटिव खत्म।